फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohat welcome to my channel knitting course. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपकी डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी, ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को आप जैंट्स स्वेटर, बच्चों के sweater, ladies cardigan, ladies half jacket, ladies kurti किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है और बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको नौ के मल्टीपल फंदे लेकर तीन फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। नौ के मल्टीपल देखिए, आप नौ फंदे गिन लीजिए, फिर से नौ, फिर से नौ, फिर से नौ, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके तीन फंदे रहने चाहिए। ये डिज़ाइन हमारा सीधी साइड से शुरू होता है और बीस सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। फ्रेंड्स, किसी भी प्रोजेक्ट पर अगर आपको बॉर्डर के बाद फंदे बढ़ाने हों तो आप उल्टी साइड से इसमें फंदे बढ़ा लीजिएगा और सीधी साइड से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने 21 फंदे लिए हैं, नौ दूनी अट्ठारह और उसमें तीन फंदे एक्स्ट्रा। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से मैंने उल्टी बनाई हुई है। डिजाइन की ये पहली सिलाई है, तो आप ध्यान दीजिएगा कि कैसे बनेगी। पहला फंदा उतारिए या बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ रहे, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। तो ये देखिएगा, यहाँ पर हमने दो का एक किया तो जाली से फंदा वापस बढ़ गया। अब चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ कीजिए और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा आप अपनी तरफ ही रहे, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा सीधा बना देंगे। अब चार सीधे, देखिए एक, दो, तीन और ये चार। आपके जितने भी फंदे हों इस डिजाइन को आप इसी तरह से रिपीट करते जाइए और लास्ट में धागा अपनी तरफ करके आप तीन फंदे उल्टे बना दीजिए। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो चुकी है। उल्टी सिलाई इस डिजाइन में हर बार उल्टी ही बनेगी। तो देखिए धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को उल्टा बनाइए। दो सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइएगा इसकी तीसरी सिलाई पर। तीसरी सिलाई देखिए, एक, दो और ये तीन, तीन फंदे उल्टे। धागा अपनी तरफ ही रहे और ये जो जाली से फंदा बढ़ गया इसे आप सीधा बना दीजिए। तो ये देखिए यहाँ पर हमारा एक फंदा बढ़ गया। अब इस वाले फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। तो देखिए जो हमने यहाँ पर बढ़ाया वो यहाँ पर घटा दिया। अब तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और बीच में तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ ही रहे और ये जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसे सीधा बना देंगे। तो यहाँ पर एक फंदा बढ़ गया। इस फंदे को लेंगे, पलट के अब इसको सीधा कर देंगे और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। यहाँ पर जो फंदा बढ़ाया वो यहाँ पर घटा दिया। अब तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और तीन फंदे लास्ट के उल्टे। तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। चौथी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनाए। चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाएगा इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। ये देखिए, एक, दो और ये तीन फंदे उल्टे। धागा अपनी तरफ़ ही रहे और देखिए इस फंदे को आप सीधा बना दीजिए। इससे अगले वाले को भी आप सीधा बनाइए। धागा पीछे ही रहे। इस वाले फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। तो देखिए जो फंदा हमने यहाँ जाली से बढ़ाया वो यहाँ पर घटा दिया। अब दो सीधे, एक और ये दो। धागा अब अपनी तरफ़ कीजिए और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ ही रहे और देखिए एक फंदा सीधा बनाया और ये हमने दूसरा भी सीधा बनाया। तो यहाँ पर जाली से फंदा बढ़ गया। इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो सीधे, एक और ये दो। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और लास्ट के तीन फंदे उल्टे। पाँच सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाएगा इसकी छठी सिलाई और उल्टी साइड पर छठी सिलाई पूरी इसकी उल्टी बनेगी। सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई देखिए, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ रहे और अब तीन फंदे अब सीधे बनाइए। देखिए एक, यहाँ पर जाली आ गई है क्योंकि हमने जब धागा अपनी तरफ़ करके ये फंदा सीधा बनाया तो जाली आ गई, तो एक फंदा सीधा हो गया, दो और ये तीन। अब ये जो हमारा देखिए ऐसे चैन जो बन रही है, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा करेंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। जो फंदा पहले यहाँ पर बढ़ा लिया वो यहाँ पर घटा दिया। अब एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ कीजिए और ये देखिए तीन फंदे उल्टे।
धागा अपनी तरफ़ ही रहे और ये देखिए एक, दो और ये तीन। तो हमने यहाँ जाली से फंदा बढ़ा लिया। अब इस फंदे को लेंगे और पलट के सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। अब एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़ कीजिए और लास्ट के तीन फंदे उल्टे। सात सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। आठवीं सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी बनाइए। नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। तो ये देखिए, पहले तीन फंदे आप उल्टे बनाइए। एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ रहे। ये देखिए, एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे हो गए। अब ये वाला जो फंदा है इसे लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे। पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। अब देखिएगा, यहाँ से जो फंदे हमारे इधर सीधे थे वो सब खत्म हो गए हैं। धागा अपनी तरफ़ कीजिए और तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ ही रहे और चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे, पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक। यहाँ से भी हमारे देखिए सब फंदे खत्म हो गए। धागा अपनी तरफ़ करके लास्ट के तीन फंदे अब उल्टे। नौ सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। दसवीं सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी बना लीजिए। ये देखिए फ्रेंड, दस सिलाइयाँ इसमें कंप्लीट हो चुकी हैं। इसमें अब हमें थोड़ा सा चेंज करना है क्योंकि जो जाली अब हमारी यहाँ पर बन रही है वो हमने यहाँ पर बनानी है। जो फली हमारी इधर गई है वो अब ऐसे आएगी। तो ध्यान दीजिए, ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे कीजिए और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब ये जो दो फंदे सीधे हैं, आगे की साइड से सिलाई डालिए और दो का एक कर दीजिए। अब देखिए, धागा अपनी तरफ़ करके लपेट के इस तरह से जाली बना लीजिए और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए, ये जो हमने दो का एक किया है वो लपेट कर हमने जो जाली डाली इससे फंदा बढ़ गया। धागा पीछे कीजिए और चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब ये जो दो फंदे हैं आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा कर देंगे तो फंदा हमारा घट गया। धागा आगे कीजिए, लपेट कर जाली बना दीजिए तो फंदा वापस बढ़ गया। अब तीन उल्टे। ग्यारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। बारहवीं सिलाई उल्टी साइड से आप इसकी पूरी उल्टी बना लीजिए। बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। अब आ जाइएगा इसकी तेरहवीं सिलाई और सीधी साइड पर। तेरहवीं सिलाई पर देखिए, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे कीजिए और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे ही रहे, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का आप एक फंदा बना दीजिए। अब ये देखिए जो जाली से बनाया हुआ फंदा है इसे भी आप सीधा बना लीजिए। फिर धागा आगे कीजिए, लपेट कर एक जाली बना दीजिए। अब तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे, तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। ये वाले जो दो फंदे हैं आगे की साइड से सिलाई डाल के पहले दो का एक कर दीजिए। अब ये जो जाली से बना हुआ फंदा है इसे भी आप सीधा बना लीजिए। फिर धागा आगे कीजिए, लपेट कर एक जाली बनाइए और लास्ट के तीन फंदे उल्टे। तेरह सिलाइयाँ कंप्लीट हुई। अब आ जाइएगा इसकी चौदहवीं उल्टी सिलाई पर, ये पूरी उल्टी बनेगी। पंद्रहवीं सिलाई है और सीधी साइड है, तो देखिएगा तीन फंदे उल्टे, एक और ये दो, तीन। अब आप धागा पीछे कीजिए और दो फंदे सीधे बनाइए, एक और ये दो। आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का एक फंदा कर दीजिए। अब ये देखिए यहाँ पर ये जो दो फंदे हैं इन्हें भी आप पहले सीधा बनाइए, एक और ये दो। अब धागा अपनी तरफ कीजिए, लपेट कर एक जाली और तीन उल्टे, एक, दो, तीन। धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। आगे की साइड से दो फंदे में सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। अब दो सीधे, एक, दो। धागा अपनी तरफ लपेट कर एक जाली बनाइए और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। पंद्रह सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। सोलहवीं सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी बनाइए। सत्तरवीं सिलाई है और सीधी साइड है, तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब धागा पीछे और एक फंदा सीधा, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का आप एक फंदा कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पर हमने फंदा घटा दिया। अब एक, दो और ये तीन फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ कीजिए, लपेट कर एक जाली बनाइए। तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से सिलाई डाल के दो फंदे का एक कीजिए। अब तीन सीधे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ जो फंदा घटाया वो यहाँ जाली से वापस बढ़ा दिया, तीन उल्टे लास्ट के।
अब आ जाइएगा इसकी उल्टी सिलाई पर और अट्ठारहवीं सिलाई पर। उल्टी सिलाई इसकी पूरी उल्टी बनेगी। उन्नीसवीं सिलाई है और सीधी साइड है। उन्नीसवीं सिलाई पर देखिए तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब आप धागा पीछे कीजिए, आगे की साइड से सिलाई डाल के इन दो फंदे का आप एक फंदा कर दीजिए। तो देखिए यहाँ से जो हमारे सीधे फंदे थे वो यहाँ पर ख़त्म हो गए। अब आप चार सीधे बनाइए, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ कीजिए, लपेट कर एक जाली बना दीजिए। अब तीन उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे और ये वाले दो फंदे में आगे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक, चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा ऐसे अपनी तरफ कीजिए, लपेट कर एक जाली बना दीजिए और लास्ट के तीन फंदे उल्टे। उन्नीस सिलाइयाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। बीसवीं सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी बनेगी। इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, बीस सिलाइयों में ये डिजाइन कंप्लीट हो जाता है। बीस सिलाई के बाद जैसे हमने यहाँ से पहली सिलाई बनाई, ठीक ऐसे ही आपने अब यहाँ से शुरू करनी। तो चलिए आपको एक बार इसकी नेक्स्ट स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। तीन फंदे उल्टे बनाइए आप, जैसे आपने पहली सिलाई पर बनाए थे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ ही रहे, इस फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा कर देंगे और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। ये ध्यान से देख लीजिएगा, वही स्टार्टिंग है जो हमने यहाँ से की थी। अब चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ कीजिए और तीन उल्टे, एक, दो, सॉरी तीन फंदे उल्टे बनाने हैं। तो देखिए ये बीच में गैप के हमने तीन उल्टे बना लिए, धागा अपनी तरफ ही रहे। अब देखिए ये जो चैन हमारी इधर जा रही है, इसी फंदे को लेंगे, पलट के इसको सीधा करेंगे, धागा अपनी तरफ है और पीछे की साइड से सिलाई डाल के दो का एक कर देंगे। ये देखिए यहाँ घटाया तो यहाँ जाली से बढ़ गया। अब चार सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। धागा अपनी तरफ और लास्ट के तीन फंदे उल्टे। तो ये देखिएगा जैसे हमने इसकी स्टार्टिंग की थी पहली सिलाई से, वही इसकी नेक्स्ट बार हो गई है। फ्रेंड्स जब आप यही बीस बीस सिलाइयाँ बार बार रिपीट करेंगी तो देखिए इस तरह से आपका ये सुंदर सा डिजाइन बनता चला जाएगा। इस डिजाइन को आप वर्धमान की नॉर्मल ऊन, थ्री प्लाई की ओसवाल या ओरिजिनल की जो तीन प्लाई है किसी में भी बना सकती है। सभी तरह की ऊन में ये डिजाइन उभर कर आता है। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.